एक महिला को गर्वधारन करना उसके लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होती हैं। गर्वधारन होते ही उसके खुशियों का कोई ठीकाना नहीं रहता है। साथ ही उसके घरवाले भी उसके गर्वधारन करने से खुश होते हैं। और उसका खास खैर रखते हैं। लेकिन आपको बता दें कि उसका गर्वधान पीरेट चक्र पर निर्भर करता है। अगर पीरेट चक्र का खाला रखते हुए साइक संबंद बनाते हैं तो लड़कियों को गर्वधान करने में कोई परिसानी नहीं होती है। और आसानी से गर्वधान हो जाता है। साथ ही गर्वधान करने के लिए लड़कियां या महिलाओं का पीरेट सहीं होना भी आवश्चक होता है। अगर पीरेट में किसी भी तरह की कोई गर्वधारी नहीं होती तो एक स्वस्त भूरूण का निर्मार होता है। आज हम इसी बिसेपर साइंस के अनुसार जानने की कोसिस करेंगे कि पीरिड़ खत्म होने के कितने दिन बाद गरवधार होता है। अमेरिका हेल्थ आप मेडिसीन के सौट करताओं ने 10 महिलाओ पर एक्सपेरिमेंट करने के बाद बताया कि पीरियर्ट खत्म होने के 10-18 दिन बार महिलाओ के सरीर में एबुलेशन चगर सुरू हो जाता है इस समय महिलाओ के सरीर का तामान सामान स्थित में होता है जिसकी वज़े से गरवासे में बनने वाले अंडों की गुरुता अच्छी रहती है जिससे गरवधारन आसानी से हो जाता है और महिलाओ को इससे कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है पीरियर्ट खत्म होने के 15-18 दिन बार महिलाओ के सरीर में प्रोजे स्टोरों हार्मोंस के निर्मान में बड़ोती होती है जिसके करद इस समय महिलाओ के अंडे पुरुष के सुक्राव के संबर्ग में आते ही फार्टेलाइज हो जाते हैं और गर्वधारन हो जाता है लेकिन कुछ डाक्टरों का ये भी कहना है कि गर्वधारन करना महिलाओ के स्वास पर भी निर्भर करता है जिन महला का स्वास्थ डांप जाखते हैं वाइसी महला एव लेशन छक्र के समय भी गर्वदान नहीं कर पाता। क्योंकि इस समय उनके गरभासे में मौजूद अंडे भून का निर्मार करने में स Eldrionध करने में शल्चम नहीं होते हैं। इसलिए जो लोग बच्चे की प्लानिंग कर रहे हैं उन्हीं पीरिड और एबलेशन टाइम का खास खयार रखना चाहिए इसी परगार की जानकारी के लिए आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आकन को जरूर दुआएं तक हमारी आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकरेशन आपको सबसे पहले मिल सकें धन्यवाद